हे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं बहुत ही मज़ेदार रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो देखिए, ये चाप लिया है मैंने, पानी को मैंने फुल गरम कर लिया है, बॉईल कर लिया है, उसको नीचे उतार दिया है और सारे चाप को हम इसमें डाल देंगे।
फ्रेंड्स, मैं दीपाली, स्वागत है आप सभी का Sandhya Ratan Kitchen में और एक नई रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
और हमें इसे 10 मिनट तक ढक के छोड़ देना है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, गर्म पानी उबाल के इसके बाद आप चाप को इस तरह से ज़रूर से रखें। तो सारे चाप को हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये पानी कितना गंदा हो रखा है। तो फ्रेंड्स, आप जब भी चाप तैयार करें तो इस तरीके से आप पहले बॉयल कर लें, उसके बाद ही यूज़ करें। तो फ्रेंड्स, स्टिक बाहर निकालने से पहले हम इसे अच्छे तरीके से कट कर लेंगे। देखिए, इस तरीके से हमें सारे चाप को कट कर लेना है। देखिए कितना अच्छा उबलने के बाद ये तैयार होके निकल गया है। तो सारे चाप को हम अच्छे तरीके से कट कर लेंगे पीसेस में इस तरीके से। देखिए तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आप चाप बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने ये कढ़ाई गरम कर लिया है, इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच देसी घी। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं इसमें घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। जो भी सामान आपके घर में पड़ा है आप उसी से ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं, पर टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। बिल्कुल ही रेस्टोरेंट स्टाइल में आज का ये रेसिपी बनकर तैयार होने वाली है। तो फ्रेंड्स, आपके पास अगर बटर हो तो आप इसमें बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, कम फ्लेम पे ही हम इसे अच्छे तरीके से पका लेना है। तेल को हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, इतना ही गुनगुना गर्म करने के बाद ही हमें सारे चाप को डाल देना है और धीमी आंच में इसे हमें फ्राई करना है। तो फ्रेंड्स, इस दौरान आप दो चुटकी नमक भी डाल सकते हैं या फिर आप आधा चम्मच भी अपने क्वांटिटी के हिसाब से आप नमक भी डाल सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरीके से हमें इसे फ्राई कर लेना है। देखिए, इसका सारा लेयर बहुत ही अच्छे तरीके से खुल चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे फुल फ्लेम पे पकाते और तेल को गर्म करके तब डालते तो फिर ये इतना अच्छा तैयार नहीं हो पाता, ये ऊपर से क्रंची रह जाता और भीतर से कच्चापन रह जाता। तो फ्रेंड्स, आप भी जब भी तैयार करें चाप की रेसिपी तो इस तरीके से पहले फ्राई कर लें, वो भी हल्के फ्लेम पे। तो सारे चाप को हम निकाल लेंगे। इस तरीके से गैस का फ्लेम ऑन ही रहेगा, हम गैस को बंद भी नहीं करेंगे। देखिए, तेल भी हमारा बहुत ही साफ़ है, इसी तेल का हम इस्तेमाल करेंगे अगले के प्रोसेस में। तो देखिए, ये मैंने दो प्याज लिया है जिसको मैंने एकदम काट लिया है बारीक से और इसका सारे लच्छे को हमने अलग कर लिया है हाथ से। तो इस तरीके से हमें प्याज को कर लेने से क्या होता है, फ्राई बहुत ही इजीली हो जाता है, एकदम मिनटों में ये हमारा फ्राई हो जाता है। सारे प्याज को हम फ्राई कर लेंगे, लाइट ब्राउन हमें फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। इस तरीके से हमें चलाते हुए फ्राई करना है ताकि प्याज हमारा जले ना। देखिए, जब तक प्याज फ्राई हो रहा है, एक प्याज मैंने लिया है, अगर आप चाहो तो इसे बारीक चॉप भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं इसे चॉपर से ही चॉप कर लूँगी। एकदम बारीक हमें चॉप कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमें चॉप करके तैयार कर लेना है। देखिए कितना बारीक चॉप हुआ है। अगर आप चाहो तो नाइफ से भी आप चॉप कर सकते हो। देखिए इस तरीके से हमें प्याज को चॉप कर लेना है। तो फ्रेंड्स चलिए इसको रख देते हैं साइड में और तब तक देख लेते हैं कि प्याज हमारा कितना ब्राउन हो चुका है। तो देखिए चॉप हमारा ठंडा हो चुका है। देखिए किस तरीके से, देखिए सॉफ्ट कितना तैयार हुआ है ना, और इसका जो भीतर का लेयर है वो भी खुल चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ही आप चाप को फ्राई करें ताकि सारे लेयर खुल जाए और उसका जो मसाला है ना बहुत ही अच्छे तरीके से अंदर तक जाए। तो देखिए इस तरीके से प्याज हमें ब्राउन कर लेना है। इसे हम टिश्यू में निकाल लेंगे और हमें ठंडा कर लेना है। तो फ्रेंड्स इस दौरान हम प्याज को निकालेंगे क्योंकि प्याज निकालने के बाद भी ये पकता ही रहता है, इसकी प्रोसेसिंग चालू रहती है। तो सारे प्याज को हमने निकाल लिया है। देखिए तड़का के लिए लिया है मैंने कुछ खड़े मसाले, तेज़पत्ता लिया है मैंने दो लौंग, दो इलायची और दालचीनी का एक टुकड़ा लिया है मैंने एक इंच करीब। तो सारे खड़े मसाले को हमें अच्छे तरीके से पका लेना है। इसके बाद हम डालेंगे चॉप किए हुए प्याज। तो फ्रेंड्स देखिए इस साइड में हमारा प्याज थोड़ा सा रह गया था जो मुझे दिखाई नहीं था। अब मैं डाल दूँगी इसमें चॉप किया हुआ प्याज। तो प्याज को हमें लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। सारे ऑनियन को हम फ्राई कर लेंगे। देखिए इस तरीके से तड़के के लिए जो मैंने प्याज का इस्तेमाल किया है, इस तरीके से हमें चलाते हुए पकाना है। तो फ्रेंड्स गैस का फ्लेम मेरा मीडियम है, तो मीडियम फ्लेम पे ही आप इसे धीरे धीरे पकाएं। जब तक ये प्याज पक रहा है तब तक हम इसे पीस लेते हैं फ्राई किए हुए प्याज को। तो मिक्सी का जार मैंने ले लिया है। अब सारे प्याज को हम इसमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए कितना अच्छा ड्राई हो चुका है और बहुत ही क्रिस्पी भी हो गया है। तो सारे प्याज को हम मिक्सर के जार में डाल देंगे। और मैंने फ्रेंड्स यहाँ पे क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए और रेस्टोरेंट स्टाइल के जैसा हम ग्रेवी तैयार कर रहे हैं, तो मैंने छः और से सात काजू लिया है, जिसको मैंने आधा घंटा पहले भिगो के रखा है। जब तक आप इस प्रोसेस को करते हैं तब तक में आपका काजू भीग जाता है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। चलिए देखिए प्याज इतने देर में भुन चुका है। तो फ्रेंड्स अदरक इस टाइम बहुत ही महंगी हो चुकी है, इसलिए मैंने बस लहसुन का पेस्ट का ही इस्तेमाल किया है। अदरक के बिना भी ये रेसिपी बहुत ही अमेजिंग बनने वाली है। तो इसे हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। दो चम्मच मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल किया है। जो लहसुन है और प्याज है वो जले ना और बहुत अच्छे तरीके से पक जाए। तो इसे हम कुछ देर तक अच्छे से पका लेंगे ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो अच्छे तरीके से निकल जाए। तो इसे हमें चलाते हुए पकाना है क्योंकि लहसुन नीचे से चिपक जाता है, इसलिए हमें इसे चलाते हुए ही पकाना है। तो फ्रेंड्स गैस का फ्लेम मैंने मीडियम में ही रखा है।
देखिए प्याज और लहसुन पक चुका है बहुत ही अच्छे तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने टमाटर प्यूरी का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने इसमें टमाटर केचप का इस्तेमाल किया है। तो फ्रेंड्स, इस दौरान आप टमाटर केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने टमाटर केचप का इस्तेमाल किया है और टमाटर क्योंकि यहाँ पे बहुत महँगी हो रही है, इसलिए मैंने केचप से ही काम चला लिया है। तो फ्रेंड्स, केचप जब भी आपके पास टमाटर ना हो तो उस जगह आप केचप का इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम डाल देंगे इसमें सूखे मसाले। सूखे मसालों में मैंने लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच लिया है मैंने लाल कश्मीरी मिर्च। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर। तो फ्रेंड्स, धनिया पाउडर का भी हमें ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, बस एक ही चम्मच हमें धनिया पाउडर का इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर से करें। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप इस तरीके से ट्राई करना बहुत ही अमेजिंग बनने वाली है, बिना अदरक बिना टमाटर के। तो बेझिझक होके बिना टमाटर बिना अदरक बिना बटर के आप इसे बना सकते हो, बहुत ही अमेजिंग लगेगी। अब हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच नमक। तो फ्रेंड्स, नमक आप इसमें उतनी ही क्वांटिटी में डालें जितना कि ज़रूरत हो, क्योंकि हमने चाप में भी हल्का सा नमक का इस्तेमाल किया है। अच्छे तरीके से मसाले को हम भून लेंगे। इसके बाद देखिए मसाला कितना अच्छा तेल छोड़ चुका है और इसका कलर देखिए बहुत ही अमेजिंग लग रही है देखने में और इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से ट्राई करना। अब हम डाल देंगे इसमें पिसी हुई जो प्याज है, काजू और प्याज का पेस्ट। इसको कुछ देर तक हम अच्छे तरीके से पका लेंगे ताकि जो इसका टेस्ट है ना बहुत ही अमेजिंग तरीके से और भी निखर के आए। तो इसे हमें अच्छे तरीके से पका लेना है। गैस का फ्लेम हमारा अभी भी मीडियम फ्लेम पे ही है। गैस का फ्लेम फुल नहीं करना है क्योंकि प्याज हमारा पहले से फ्राई हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे चाप को। चाप को डालने के बाद कुछ देर तक हम इसे चलाएंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से जब आप बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेंगी, ये मेरी गारंटी है। अब हम इसमें डाल देंगे इसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला। जी हाँ फ्रेंड्स, गरम मसाला मैंने इस्तेमाल किया है, वो भी घर का तैयार किया हुआ। तो आप चाहो तो मार्केट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर गरम मसाले की रेसिपी आप लोगों को चाहिए तो हमें कमेंट करके बताना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। एक चम्मच मैंने लिया है इसमें किचन किंग मसाला। आप इसकी जगह मीट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर सब्जी मसाले का भी। और मैंने लिया है दो चम्मच फ्रेश मलाई। तो हाँ फ्रेंड्स, आप सभी के पास आमतौर पे दूध तो आता ही है, बस दूध का दो चम्मच मलाई ले लेना है और उसमें डाल के अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना। तो अभी भी गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, गैस का फ्लेम हम फुल नहीं करेंगे और हमें इसे चलाते हुए पकाना है क्योंकि इसमें टमाटर वगैरह भी है तो मलाई फट जाएगा, इसीलिए हमें अच्छे तरीके से इसे पहले मिक्स कर लेना है। बहुत ही अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे उबला हुआ गर्म पानी। तो फ्रेंड्स देखिए, अब मैंने लिया है कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी को मैंने थोड़ा सा सेक लिया है तवे पे। तो जब आप कस्तूरी मेथी का इस्तेमाल सेक के करते हो ना तो फ्रेंड्स बहुत ही इसकी अच्छी खुशबू आती है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो इसे हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो मैंने जैसे कहा है कि इसमें हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। पानी को मैंने रख दिया है साइड वाले गैस पे उबलने के लिए। पानी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो फ्रेंड्स इस दौरान आप इसमें ठंडा पानी का इस्तेमाल ना करें, गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। जब आप इसमें गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं तो चाप बहुत ही जूसी बन के तैयार होती है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छे तरीके से इसके अंदर तक पहुंचता है। अगर ठंडे पानी का हम इस्तेमाल करेंगे तो चाप सख्त हो जाएगा और इसका फ्लेवर अंदर तक नहीं पहुंचेगा। तो फ्रेंड्स आप जब भी इस तरीके से चाप बनाएं तो आप इस बात का ध्यान रखें कि गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम पका लेंगे। आखिर में हम थोड़ा सा नमक और डाल रहे हैं। इसी दौरान आप नमक टेस्ट कर लें और ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने इसमें लगभग एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप चाप बनाएं नान के साथ या फिर tandoori रोटी के साथ या फिर नॉर्मल रोटी या पराठे के साथ भी सर्व करें, बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो अब हम इसे ढक के छोड़ देंगे लगभग मीडियम फ्लेम पे दस दस मिनट हो चुका है। इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच चीनी। तो फ्रेंड्स चीनी ऑप्शनल है। चीनी डालने से इसका जो टेस्ट है ये बैलेंस हो जाता है बहुत ही अच्छे तरीके से। अब हम इसमें डाल देंगे आखिरी में कुटी हुई काली मिर्च। तो फ्रेंड्स काली मिर्च भी ऑप्शनल है। काली मिर्च डालने से इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही अच्छा आता है और इसका टेस्ट और भी निकल के आता है। तो सारा प्रोसेसिंग हो गया है पूरा। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारे चाप की रेसिपी सर्व करने के लिए। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। एक प्लेट ले, इसे हल्के हाथों से सर्व करें। देखिए कितनी अमेजिंग लग रही है ना, बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरीके से आप ज़रूर से ट्राई करना, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय करना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो फिर वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Bye bye.